हेलो इस्टुदेंस आज मैं फिर बहुत दिनों के बाद आपका छठा चेप्टर दा आर्टिस्ट लेकर आया हूं और मैं बताना चाहता हूं कि यह आपके इसका सारांस बताना चाहता हूं और आपके एक्जामनेशन में आपजेक्टिव में यह बहुत मदद करेगा और यह प्रोज से लिए गया है यह प्रोज है तो दा आर्टिस्ट जो चेप्टर है यह लिखा गया है सीगा नायोवा द्वारा किनके द्वारा सीगा नायोवा जो एक जैपनीज राइटर है तो सबसे पहला कुश्चन आता है दा आर्टिस्ट इस रिटेन बाई सीगा शीगा नायवा वाज जैपनीज राइटर और द आर्टिस्ट क्या है तो द आर्टिस्ट एक सोट स्टोरी है और शीगा नायवा को सोट स्टोरी डाइटर भी कहा जाता है तो चलिए हम आगे देखते हैं सीगा नायवा का जन्म 1883 में हुआ था तथा इनकी मिर्थु 1971 में हुआ था सीगा नायवा इस सेलिब्रेटट जैपनीज सोट स्टोरी डाइटर तो सीगा अभी हम चर्चा किये थे कि सीगा नायवा जो है एक सोट स्टोरी डाइटर है और इन ही के द्वारा लिखा गया दा आर्टिस्ट दा आर्टिस्ट चेप्टर है तो चलिए तो सोट स्टोरी डा कि find out short story writer या who was या who is short story writer of the following तो इसमें हम समझ गया Siga Nayowa जो है वो short story writer थे तो यहां देख लेंगे एक बार फिर से Siga Nayowa is a celebrated Japanese short story writer of 20th century of 20th मने 20th सतावदी का एक कुछन यहां से फिर आता है कि Siga Nayowa कैवी सतावदी के short story writer थे तो 20th यहांने 20th सतावदी के short story writer 20th century writer मने जाते हैं He wrote very sensitive about his people and their culture इन्होंने लोगों के बारे में उनके संस्कृति के बारे में बहुत सारे सकरात्मक बाते लिखे हुए हैं बहुत सारी बाते बताया हैं लिखे हैं अपने स्टोरी में अपने चिप्टर में अब आगे आगे जो बात कर रहे हैं दा आर्टिस्ट जो एक short story है दा आर्टिस्ट क्या है एक short story है unfalse before us the world of a talented Japanese boy दा आर्टिस्ट में एक जापानी 12 years old boy की चर्चा है तो यहां एक कुशन आती है कि जो बच्चा है कि Japanese boy है उसका नाम क्या है तो उसका नाम सेवी रहता है उसका नाम सेवी रहता है और वे 12 years old का रहता है यानि कि 12 वर्स का यहां कुशन आपके objective में कई बार पूछ चुका है कि how old was सेवी सेवी was 12 years old boy यह बहुत बार पुछा हुआ है और किस इसकुल में पढ़ता रहता है यह भी क्यूशन बार बार पूछ आगया किस इसकुल में तो सेवी प्रैमरी स्कुल में 12 वर्स के बावजूद भी उसकुल में ही रहता है तो यहाँ से बहुत 3-4 क्यूशन आगया नाम था बारवर्स का था और primary school में ही पड़ता था इसमें यह बताया गया है कि सेवी एक talented बॉआ रहता है और उसके talent यानि कि उसकी talented बाती रहती है जो इसमें गुन रहता है उसको कैसे दवा दिया जाता है उसके माता-पिता के द्वारा इन बातों को बताया गया है Şebe gis सहर में रहता है वो Harvard Town रहता है उध्राज तहां तो Harvard टाउन रहता है इसमें यसे भी मने एक talented बॉआ माना जाता है जो लो की बात करते हैं जिसमें अपने तो मैं समझता हूँ इसको ध्यान से परहेंगे देख लेंगे आपके लिए बहुत helpful होगा फिर हम अगले वीडियो में मिलेंगे जब तक के लिए धन्यवाद हो जये